हेलो बच्चों, वेलकम टू Genius Classes। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फिजिकल एजुकेशन का स्पोर्ट क्रिकेट। क्लियर है? तो बच्चों हमने अभी तक एक स्पोर्ट आपका कंप्लीट कर दिया है जो कि है फुटबॉल, और अब हम आपका सेकंड स्पोर्ट कंप्लीट करने वाले हैं जो कि है हमारा क्रिकेट। ठीक है ना? तो मेरे ख्याल से इंडिया में हम रह रहे हैं और इंडिया में अगर आपको क्रिकेट के बारे में नहीं पता तो इससे दर्दनाक बात कुछ नहीं हो सकती है ना। दिल ब्रेकअप, दिल में क्या हो जाएगा, ब्रेकअप हो जाएगा, है ना, क्या हो जाएगा, दिल टूट जाएगा मेरा अगर क्रिकेट नहीं पता तो। बहुत बच्चे ऐसे होते हैं बच्चों, मैं आपको अभी बता दूं। अब आप बोलोगे सर इसमें तो हम मास्टर हैं, ये क्या पढ़ा रहे हो आप, है ना, ये तो हमें आता ही है। तो बच्चों आपको आता है, हर किसी को नहीं आता। अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई बेसबॉल के रूल बता <laughs> तो बता दोगे? आपने सुना ही नहीं कभी वो गेम, ऑब्वियस ही बात है, देखा होगा सुना होगा पर रूल्स नहीं पता होंगे ना, तो वहां पे तो क्वेश्चंस आ जाएंगे ऐसे करके। तो आपको सारे स्पोर्ट्स के क्या पता होने चाहिए, रूल्स पता होने चाहिए, है ना, हर चीज पता होनी चाहिए कैसे खेला जाता है। तो उन बच्चों के लिए है जो क्रिकेट को <laughs> अभी तक जिनको नहीं पता। तो मेरे स्पोर्ट अच्छा था क्रिकेट एंड फुटबॉल में, तो मैं ये दोनों टॉपिक आपके कंप्लीट करा रहा हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा क्या है, नॉलेज ऑफ गेम। सबसे पहले क्या होता है बच्चों क्रिकेट, ये है ना, सिंपल सी बात है। यहाँ पे देखिए ये ग्राउंड होता है, ठीक है, इतना बड़ा ग्राउंड है, ग्राउंड ग्राउंड में खेला जाता है ये। और यहाँ पे टू टीम्स होती है ना, मैं यहाँ पे टू टीम्स बना लेता हूँ। एक है मेरी ऑस्ट्रेलिया की टीम और एक है मेरी इंडिया की टीम। क्या बात है ना। तो यहाँ पे टू टीम्स के बीच में क्या होता है, मैच होते हैं। ठीक है, दो टीम होती है, एक इंडिया एंड एक ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले क्या होता है, टॉस होता है। ठीक है, कि भाई मैं पहले बैटिंग करूंगा कि बॉलिंग करूंगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे टॉस होता है, तो जो टॉस जीतता है तो वो डिसाइड करता है कि भाई मुझे बैटिंग करनी है बॉलिंग करनी है। हर टीम में कितने प्लेयर्स होते हैं बच्चों, इलेवन प्लेयर्स होते हैं। ठीक है, इसमें भी इलेवन होंगे और इंडिया में भी क्या होंगे, इलेवन प्लेयर्स होंगे। ठीक है ना। तो जो भी टॉस जीतता है वो डिसाइड करता है कि मुझे पहले बैटिंग करनी है या फील्डिंग करनी है। ठीक है जी। अब लेट सपोज यहाँ पे इंडियन कैप्टन है विराट कोहली और ये टॉस जीत गया, इसने बोला भाई मैं बैटिंग करूंगा। तो इससे यहां से इंडिया से दो बंदे जाएंगे बैटिंग, बैटिंग करने के लिए। ठीक है, और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की जो टीम है ये क्या करेगी, फील्डिंग करेगी इस ग्राउंड में। ये देखो ये ग्राउंड दिख रहा है आपको, तो यहाँ पे ये फील्डिंग करेंगे ऐसे करके, और यहाँ पे सिर्फ दो बल्लेबाज आएंगे हमारे इंडियन टीम के जो कि यहाँ पे खेलेंगे क्रीज में। वो अभी आपको आगे बताता रहूंगा, ये बिल्कुल एक ऊपर ऊपर से आपको नॉलेज दे रहा हूं मैं, आगे बिल्कुल डिटेल में चलेंगे। और यहां से फिर हमारी जो ऑस्ट्रेलियन टीम है वो बॉलिंग करेंगी और हमारी जो इंडियन टीम है वो क्या करेगी, बैटिंग करेगी।
ठीक है, तो इंडियन टीम क्या देगी, ऑस्ट्रेलियन टीम को एक टारगेट देगी। 50 ओवर का मैच होगा या आपका टी ट्वेंटी होगा तो एक टारगेट देगी कि हमने इतने रन मारे भाई, ठीक है। और रन कैसे मारे जाते हैं, रन मारे जाते हैं जब हम कोई भी बैट्समैन जो बॉल होती है बैट से हिट करती है, ठीक है, कोई भी बैट्समैन है बैट से हिट करेगा उस बॉल को और इस बाउंड्री लाइन के बाहर पहुँच जाएगा तो वहाँ पे रन अलाउड होते हैं। भाग कर भी हम रन ले सकते हैं और, अ, इस बाउंड्री के, अ, पार बॉल मार के हिट करके भी हम रन, अ, ले सकते हैं, ठीक है। 4 रन हो सकता है, 6 रन हो सकता है, या हम सिंगल्स ले सकते हैं, डबल्स ले सकते हैं, 3 रन ले सकते हैं, या डायरेक्ट 4 रन भी भाग सकते हैं, मतलब 4 बार भाग सकते हैं ऐसे करके, है ना। तो ये बेसिक बेसिक नॉलेज है, ठीक है। इसमें कितने अंपायर्स होते हैं बच्चों वो भी देख लेंगे अभी हम। तो यहाँ पे कितने अंपायर्स होते हैं, तो हम यहाँ पे थोड़ा नीचे चलते हैं और यहाँ पे देखिए 3 अंपायर होते हैं, 2 अंपायर हमारे फील्ड में ही होते हैं और एक थर्ड अंपायर होता है। जब रन आउट होता है या हमारे, अ, एलबीडब्ल्यू होता है तो थर्ड अंपायर, थर्ड, थर्ड अंपायर की ऐसे करके करते हैं ना, वो थर्ड अंपायर की मदद लेते हैं। तो ये आपके ऊपर ऊपर से नॉलेज था, ठीक है। और ऐसी करके हमारे ये फॉर्मेट होते हैं फु-, अ, क्रिकेट के, हमारे बहुत सारे फॉर्मेट है, जैसे टेस्ट हो गया, टेस्ट क्रिकेट है ना, बहुत इंपॉर्टेंट देखोगे आपने एशेज सीरीज, ठीक है, सबसे प्रीशियस जिसे बोलते हैं, सबसे मतलब, अ, बहुत ही अल्टीमेट सीरीज होती है टेस्ट की, है ना। ये एशेज सीरीज है जो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में खेली जाती है, ठीक है। तो सबसे बेसिक जो एक क्रिकेटर का जो बिल्कुल, अ, बोला जाता है कि एक क्रिकेटर बनना है ना, तो वही टेस्ट क्रि-, क्रिकेट में अगर मास्टरी होगी तो भाई बहुत बढ़िया से क्रिकेटर बन सकता है वो। तो टेस्ट क्रिकेट जो फॉर्मेट है ये टेस्ट क्रिकेट है, ओडीआई है, ठीक, ओडीआई मतलब जो हमारे इंटरनेशनल मैचेस होते हैं। अब तो 2020 भी हो गया, 2020 है ना, ट्वेंटी टी ट्वेंटी। अब देखो आईपीएल जो चल रहा है वो भी हमारा किस पे है, वो भी टी ट्वेंटी का फॉर्मेट है। तो ये पूरे क्या है, सीजनल मैचेस है जो हमारे क्या होते हैं, ये टीम्स के साथ खेले जाते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारा कुछ कुछ ऊपर ऊपर का नॉलेज था, नॉलेज ऑफ थोड़ा बहुत क्रिकेट। अब हम थोड़े से टेक्निकल टर्म्स में चलते हैं, ठीक है, जो कि हमारे एग्जाम में पूछे जाएँगे। तो यहाँ पे आपने ये देखा होगा, तो आप ये देख सकते हैं बच्चों, ये क्रीज है। यहीं पे क्या होता है, बैट्समैन बैठ, यहाँ पे जैसे हमारे इंडियन के 2 खिलाड़ी हैं, तो मैं यहाँ पे इंडिया के 2 खिलाड़ी बना देता हूँ, और ठीक है जी। तो यहाँ पे इनके हाथ में बैट होगा, ठीक है, और यहाँ से बॉलर आता है जो कि बॉल कराता है इनको, ठीक है ना। अब ये जो क्रीज है ये कितने कितने बाई कितने सेंटीमीटर का होता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये स्क्रीन है या फिर मैं बोल सकता हूँ क्रीज है, ये कितने बाई कितने सेंटीमीटर का होता है ये देख सकते हैं आप। लेंथ है मेरा कितना, 9 मीटर्स, तो ये होता है पूरा 9 मीटर्स का, ठीक है, ये ऐसे करके मैं यहाँ पे बता देता हूँ, क्रीज यहाँ पे ऊपर बहुत अच्छे से, हाँ इसको, हाँ यहाँ पे, यहाँ पे बहुत बढ़िया है। तो देखो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले तो मैं क्रीज पे भी आऊँगा मैं, तो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से इसको बताऊँगा मैं। तो यहाँ पे देखो क्रीज पे आ गए हम, ये हमारा क्रीज है, ठीक है, और यहाँ पे देखो विकेट्स है, ठीक है, ये विकेट लगा हुआ है, ये विकेट है हमारे, ठीक है, वो आगे आएँगे हम। क्रीज कितने बाय कितने की होती है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। हम्म, यहाँ पे मैं देखता हूँ हमारी क्रीज कहाँ पे है, कहाँ पे है। हम्म, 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 हम्म। हम्म, देखो distance of stump from one side to another. अब ये जो यहाँ पे स्टम्प लगे हुए हैं और ये मेरी क्रीज है, देखो तो यहाँ पे मेरे तीन स्टम्प है और यहाँ पे भी मेरे तीन स्टम्प है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो 22 यार्ड है, ठीक है, 22 यार्ड्स, और मैं बोल सकता हूँ two, two zero one zero centimetre, और या फिर मैं बोल सकता हूँ 20.12 मीटर्स, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये ऐसे करके ये इसकी लेंथ है और इसकी जो ब्रेथ है, ठीक है, वो कितनी होती है मेरे प्यारे बच्चों, इसकी जो ब्रेथ है वो कितनी होती है, वो होती है four feet, four point four feet and four inches, ठीक है। या फिर आप बोल सकते हो, या फिर आप बोल सकते हो कि आ, यहाँ पे लिखी हुई होगी, हम्म, हम्म, यहाँ पे लिखी हुई है देखिए, या फिर आप बोल सकते हो हाँ 3.65 मीटर्स, ठीक है ना, 3.65 मीटर्स। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस को ये, ठीक है, ओके, हम्म, देखो यहाँ से यहाँ तक की लेंथ कितनी है इसकी, इतनी, और यहाँ से यहाँ तक की लेंथ है मेरी 5 फीट, या फिर मैं बोल सकता हूँ 4.4 या 2.4, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सीधे सीधे ये हो जाएगी मेरे पे कितनी, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस होती है 2.4 M M, two point, two point four four M metre है ना, 2 मीटर की, 2.4 मीटर की होती है। और यहाँ पे अगर मैं ऐसे लेंथ करूँ, लेंथ होती है 20.12 मीटर्स, मीटर्स की, ठीक है ना। और यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे थोड़ा सा हम टेक्निकल, अ, इसमें जाएँगे, रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में इसको अच्छे से देखेंगे। इसको मिटा देता हूँ तो काफी अच्छे से, उम, पढ़ाई चल रही होगी आप लोगों की, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो नंबर ऑफ प्लेयर्स कितने होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपको बताया था कि 11 प्लेयर्स ग्राउंड में खेलते हैं।
11 प्लेयर्स होते हैं, जिसमें से हमारे क्या होते हैं, 5 एक्स्ट्रा होते हैं, ठीक है। सो तो इसका टोटल जो हो जाएगा मेरे पे कितना हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, वो हो जाएगा 16। मतलब अगर मुझे कोई टीम ले जानी है क्रिकेट की तो मुझे एटलीस्ट 16 प्लेयर ले जाने पड़ेंगे, ठीक है। 16 प्लेयर्स तो मुझे टीम में ले जाने ही पड़ेंगे। ये जो 5 एक्स्ट्रा है ना, ये क्या करते हैं, ड्रिंक्स पिला देते हैं कभी-कभी, है ना, या इनका काम क्या होता है, अब बेचारे क्या करेंगे, तो ये प्रैक्टिस में हेल्प करते हैं, है ना। या जैसे कोई प्लेयर इंजर्ड हो गया मेरा, कोई 11 प्लेयर में से किसी का हाथ में चोट लग गई बॉल पकड़ते हुए, या किसी की हेड इंजरी हुई, कुछ भी हो गया, तो क्या हो गया, उसको रिप्लेस कर देते हैं इस एक्स्ट्रा से, ठीक है ना। तो क्लियर है यहां तक। तो 5 एक्स्ट्रा प्लेयर हम ले जाते हैं और 11 प्लेयर जो कि फील्ड में खेलते हैं, जिसमें से टोटल जो टीम होती है वो 16 प्लेयरों की होती है। क्लियर है यहाँ पे। तो नंबर ऑफ अंपायर्स कितने होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, जो कितने अंपायर होते हैं, 2 ग्राउंड में होते हैं और एक क्या होता है ऊपर बैठा रहता है, उसको बोलते हैं हम third umpire, U T, uh, third and umpire. तो ये जो मेरा थर्ड अंपायर होता है ये क्या करता है, जब रन आउट होते हैं, है ना, या फिर जब एलबीडब्ल्यू होते हैं, तो जब, आ, वो बोलता है, जब हमारे ये दो, ये दो हमारे जो अंपायर होते हैं, जब ये डिसीजन नहीं ले पाते या बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा, अ, उनको संदेह लगता है, तो वो क्या करते हैं, थर्ड अंपायर की तरफ इशारा कर देते हैं कि भाई हमारे बस की नहीं हो रही, तू ही बता भाई कि आउट है कि, अ, बच गया है ना। ठीक है जी। अब आते हैं weight of the ball. Ball का जो वेट होता है, जो क्रिकेट की बॉल होती है, है ना, लेदर की बॉल आपने देखी होगी, वो कितने ग्राम की होती है, 156 ग्राम्स की, ठीक है ना, या बोल सकता हूँ फाइव एंड हाफ आउंस की। तो यहाँ पे आप, अ, 156 ग्राम याद कर लेना, 156 ग्राम्स की होती है, ठीक है। फिर circumference of the ball, ball का कितना सरकमफेरेंस होता है, तो वो कितना होता है बच्चों, टू ट्वेंटी टू पॉइंट फोर से लेके 22.9 सेंटीमीटर तक होना, होता, हो सकता है, ठीक है, एक पॉइंट में अंतर हो सकता है, आगे पीछे कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये इसको, इसकी बॉल की सरकमफेरेंस है ना, बाहर बाहर का कवरेंस, ठीक है। फिर आते हैं लेंथ ऑफ द बैट। अब बैट तो सभी ने देखा है ना, क्रिकेट का बैट, आय हाय क्या बात है, क्रिकेट का बैट है ना, ये है हमारा क्रिकेट का बैट। तो ये जो क्रिकेट का बैट है ये कैसा होता है देख लो। तो ये जो क्रिकेट की जो बैट की जो हाइट होती है वो कितनी होती है भाई, 30, मतलब हाइट मतलब जिसकी लेंथ है 38 इंचेस, और जो इसकी, अ, ब्रेथ है या वृत्त है वो कितनी होगी भाई, 4 पॉइंट या बोल सकता हूं मैं four by four, one by four inches, ठीक है ना, इससे बड़ा नहीं हो सकता, ठीक है, नहीं तो वो रूल के खिलाफ हो जाता है, और रूल के खिलाफ आपको पता ही है। फिर एक, एक इंसिडेंट हुआ था मेरे ख्याल से, उम, अ, मैथ्यू हेडन ने एक, एक अलग सा बल्ला था वो छोटा सा, उसका हत्ता बहुत, अ, बड़ा सा था और जो नीचे वाला पार्ट है वो बड़ा छोटा सा था, तो वो एक बार आईपीएल में लेकर आ गया उसको, तो फिर वो बैन हो गया था बाद में वो बल्ला ना, उस ऐसा मतलब रूल्स के खिलाफ नहीं जा सकते आप, है ना। बहुत सारी चीजें जो रूल्स के खिलाफ है, अभी आप अच्छे अच्छे से देखेंगे इसको, ठीक है, ठीक है भाई। अच्छा, जो विकेट होता है, विकेट, विकेट जो होता है, ये जो ऐसे किल्ली सी लगी रहती है ऐसे करके, इसकी क्या बोलते हैं, ब्रेथ कितनी होती है, तो वो कितनी होती है, नाइन इंचेस होनी चाहिए इसकी ब्रेथ, ठीक है, नाइन इंचेस। और इसकी लेंथ कितनी हो सकती है स्टंप की, यहाँ पे दे रखा है, स्टंप का नहीं दे रखा तो उसकी बात हम नहीं करेंगे अगर स्टंप का नहीं दे रखा, ठीक है जी। आगे बढ़ेंगे हम, ठीक है। नंबर ऑफ स्कोर्स, स्कोरर्स, अच्छा नंबर ऑफ स्कोरर्स कितने होते हैं, दो। मतलब भाई जब दो आदमी बैठे हुए हैं यहाँ पे क्रीच में दो जा रखे हैं, तो नंबर ऑफ स्कोरर्स भी मेरे दो ही होंगे, साफ सीधी बात है, है ना। अच्छा जैसे ओवर हो गया तो भाई दो मिनट का टाइम मिलता है, ओवर होता है तो फिर ऐड आ जाता है ना वहां पे, पर अगर कभी देखा होगा आपने ऐड नहीं आ रहा तो दो मिनट का उनको टाइम देता है कि भाई अपना टाइम तो उधर वाले क्रीच में चल जाए और दूसरे को इधर आने दे, तो दो मिनट से ज्यादा टाइम नहीं होता। जो ज्यादा टाइम लेता है भाई उसमें फिर क्या लगाते हैं, पेनल्टी लगाते हैं अंपायर। आपने देखा होगा कि <clears throat> बहुत सारे मैचेस में क्या होता है, वो ना क्या करते हैं, थोड़ा बहुत टाइम लेते हैं, मतलब टाइम लेते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, देखो अगर मुझे ना टाइम वेस्ट करना है, अब क्या होता है ज्यादातर क्या होता है कि जब ओस पड़ती है ना, ड्यू होती है, तो बहुत ज्यादा क्रिकेटर्स जो होते हैं जो सेकंड जो फर्स्ट इनिंग में खेल रहे हैं और वो टाइम वेस्ट करते हैं फिर, तो वो इसलिए करते हैं ताकि और टाइम लगे और फिर वहां पे ड्यू होए और उनसे उनको मदद मिले, दूसरी वाली टीम को मदद मिले। तो ये मेरे ख्याल से आपको अभी समझ में नहीं आ रहा होगा, पर कोई दिक्कत की बात नहीं। यहाँ पे टाइम वेस्ट के पेनल्टी मिलती है, पैसे देने पड़ते हैं वहां अंपायर को, वो टाइम वेस्ट के पेनल्टी लगाता है, फिर वो भी अंपायर को, अंपायर लगाता है किसको, कैप्टन को, कि भाई तेरे प्लेयर टाइम वेस्ट कर रहे थे तो तेरे पे, तेरे पे पेनल्टी लगेगी। तो ऐसे करके टाइम वेस्ट का भी, टाइम मैनेजमेंट भी बहुत अच्छी वो अंपायर करता है। फिर वहां पे टाइप्स ऑफ मैचेस कितने प्रकार के होते हैं, वन डे होता है, थ्री डे होता है, फाइव डे होता है, टी ट्वेंटी होता है ना, थ्री डे फाइव डे, ये क्या है मेरे टेस्ट मैचेस हैं। वन डे मतलब एक दिन वाला मैच, टी ट्वेंटी मतलब ये भी टी ट्वेंटी मतलब, अ, बीस बीस ओवर का, ठीक है ना। अब जो हाइट ऑफ द विकेट, अब विकेट की जो हाइट है, ये जो हाइट है किल्लियों की, ये कितनी होती है, ट्वेंटी एट इंचेस, ठीक है। Radius of a small circle, अब ये स्मॉल सर्कल क्या है मेरे प्यारे बच्चों, ऊपर आते हैं जरा देखो, ये है स्मॉल सर्कल, ये जो क्रिच होती है ना, मैं इसको मिटा देता हूं, स्मॉल सर्कल होता है, ये जो क्रिच होती है ना, क्रिच, इस पे एक सर्कल होता है इसके बाहर, उसकी लेंथ उसकी वो बता रहा है ये। तो इस ये क्या होता है, इसके बाहर होता है एक सर्कल ना, मतलब क्या है, ये वाला, ये वाला सर्कल, ये।
तो इसके अंदर ज्यादा खिलाड़ी नहीं रह सकते, ये भी अभी देखेंगे आगे अच्छे से, ठीक है ना। तो ये कितने होते हैं, ये 27.4 मीटर के अंदर अंदर होता है, ठीक है ना। और जो पूरा ग्राउंड का जो रेडियस है, ग्राउंड का जो बाउंड्री है वो कितना होता है भाई, इतना यार्ड टू इतना यार्ड होता है, मतलब sixty eight point six, ए, sixty eight point, आ, five eight metre से ज्यादा नहीं होना चाहिए, लगभग लगभग इतना ही होना चाहिए, ठीक है भाई। तो पिच के बारे में हमने अभी बता दिया था, पिच क्या होती है, पिच होती है भाई ऐसे करके ऊपर चलते हैं, मेरे ख्याल से नीचे होगी पिच, तो कहाँ हो तुम, कहाँ हो तुम, आ ये है पिच भाई। तो ये पिच देख लिया होगा अपने, यहाँ पे दो बैट्समैन होते हैं, बॉल यहाँ से कराते हैं, है ना, और यहाँ पे खेला जाता है। मैंने आपको इसके डायमेंशंस बता दिए हैं बहुत अच्छे से। फिर आगे जाते हैं, विकेट और स्टंप्स, ये हमारे विकेट्स होते हैं और स्टंप्स होते हैं जो कि हमारे क्रीच में लगे रहते हैं, पिच में। ये देखिए, ये, ये स्टंप्स लगे रहते हैं, ठीक है ना। अभी बताता हूं इसका क्या काम है भाई, आउट इसी से होते हैं, बोल्ड होगा, ठीक है ना। फिर आते हैं बेल्स। बेल्स क्या होता है मेरे बच्चों, जो ये जो विकेट्स होते हैं इसके ऊपर ना एक, एक बेल्स लगी हुई रहती है ऐसे करके, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ये वैसे तो दो ही होती है, एक यहाँ पे लगती है और एक यहाँ पे लगती है। जैसी मतलब बॉल इससे टकरती है ना तो भाई किल्लियां जब हिलेंगी तो ये बेल्स नीचे गिर जाती है, और यही रूल होता है, अगर बेल्स नीचे गिर गई ना, इस किल्ली पे लग के बेल्स नीचे गिर गई तो आउट होता है भाई, आउट होगा, चाहे जैसे भी लगे, चाहे वो बैट्समैन अपने बैट से मार दे तो हिट विकेट हो जाएगा, तब भी आउट हो जाएगा वो। तो यहाँ पे देखिए मैं दिखा सकता हूँ, यहाँ पे अगर आप जूम कर दूं तो यहाँ पे देखिए क्या, एक मिनट देख देते हैं, यहाँ पे ये देखिए, ये बेल्स देखिए, जूम कर दिया मैंने, एक मिनट, मेरे ख्याल से अब दिख जाएगी। ये देखो बेल्स ये है, ये है, ये किल्लियों के ऊपर लगी हुई ये होती है बेल्स, ठीक है ना। मेरे ख्याल से अब आपको समझ में आ रहा होगा धीरे धीरे करके, देखो धीरे धीरे करके समझ में आता है, जिसने क्रिकेट जिस पे नहीं है भाई क्या कर सकते हैं <laughs> ठीक है ना। तो ऐसे चिढ़ाओ मत एक दूसरे को, अच्छी बात है। अब क्रीज क्या होती है देखो, मैंने बताया था आपको, यही वाली क्रीज। यहाँ पे मैं इसको ना एक काम करता हूँ, क्रीज को थोड़ा नीचे ले आता हूँ कट मार के, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा मेरे प्यारे बच्चों। और ये नाइन्थ के बच्चों के लिए है, क्योंकि टेंथ वाले बच्चों पे तो ये आ नहीं रहा मेरे ख्याल से, है ना, सेमेस्टर टू में आ रहा है ये, और मुझे पता है ये चीज़, फिर भी मैं बता रहा हूँ कि भाई हमारे लिए सारे बच्चे एक ही जैसे हैं ना। बहुत बच्चे कंप्लेन कर रहे थे sir tenth tenth tenth, sir हमारा क्या होगा। अरे भाई तुम भी तो टेंथ में जाओगे यार, तब तुम्हें भी ज़्यादा प्रायोरिटी मिलेगी, इतना टेंशन क्यों ले रहे हो। अब देखो ये क्रीज है, ठीक है, ये पूरा आपका ये क्रीज है, बहुत मेहनत लगती है भाई इसको बनाने में, पानी डालना पड़ता था मुझे भी जब मैं कैप्टन था अपने स्कूल का। अच्छा जी, ये क्रीज है भाई। अब यहाँ पे देखो, ये, ये तो ये जो विकेट के, विकेट के साथ लग के जो क्रीज है, इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है विकेट, विकेट, एक मिनट, हम्म, ऊपर थोड़ा चलते हैं और यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे बोलते हैं बॉलिंग क्रीज, इसको बोलते हैं बॉलिंग क्रीज। और ये जो लाइन है आगे वाली, इसको बोलते हैं पॉपिंग क्रीज। मतलब क्या है कि जब बॉलर है ना, बॉलर का जो पैर है ना, इस पॉपिंग क्रीज से आगे नहीं आना चाहिए। अगर पैर इसका पॉपिंग स्क्रीन, पॉपिंग, पॉपिंग क्रीज से आगे आ गया ना, तो फिर वो नो बॉल हो जाती है। मतलब वहाँ पे कोई बॉल नहीं होती, वहाँ पे आउट भी नहीं होता, नो बॉल का आउट भी नहीं होता, है ना। तो यहाँ पे फिर उसको एक्स्ट्रा रन मिलता है, एक्स्ट्रा रन मिलता है, फिर एक बॉल भी मिलती है, फ्री हिट भी मिलती है, ऐसा कुछ है ना। तो ये पॉपिंग क्रीज से आगे नहीं आना चाहिए, जो बॉलर है उसको आगे नहीं आना चाहिए, नहीं तो वो नो बॉल हो जाती है। तो ये आपको पता चल गया होगा, ये होता है हमारा पीछे वाली बॉलिंग और ये होता है पॉपिंग, ठीक है ना। ओके, बिल्कुल सही, नो बॉल हो जाती है। ये देखो, अब आते हैं बैट में, बैट के भी डायमेंशन हमने देख लेते हैं, बॉल के भी देख लेते हैं। ड्यूटीज ऑफ एन अंपायर, ये देखते हैं भाई अंपायर का काम क्या है भाई। पहली बात तो ग्राउंड में दो अंपायर रहने वाले हैं ना, तो यहाँ पे मैं दो अंपायर बना देता हूँ। अरे बड़े खुश हैं ये, बहुत मजे कर रहे हैं, टेंशन नहीं है इनको। और एक है भाई थर्ड अंपायर जो कि ऊपर बैठा हुआ है, उसको कोई टेंशन नहीं है भाई, है ना, वो आराम से बीड़ी पी रहा है, उसको कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये थर्ड अंपायर है भाई, ठीक है, इसको कोई टेंशन नहीं है भाई, इस पे सारी टेक्नोलॉजी है, सब कुछ है इसमें, बट इन दोनों पे कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, इनको अपनी आँखों से करना है जो करना है भाई उसी समय, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है अंपायर की ड्यूटीज, देखो अंपायर ही बताता है, ठीक है भाई, अंपायर बताता है बॉलर को, लो भाई ये बॉल पकड़ो, ये नेक्स्ट ओवर करो, ओवर खत्म हो जाता है तो अंपायर बोलता है ओवर हो गया है खत्म, ठीक है। अंपायर का क्या काम है, ठीक है, अंपायर का काम है भाई अगर कोई आउट हो रहा है उंगली खड़ी कर दो ऐसे आउट, ठीक है, नॉट आउट में भाई नहीं है, तो ये सारी चीजें, स्ट्राइकर को भाई कौन सी जगह स्विच करनी है, सब कौन बताता है, अंपायर बताता है, ठीक है। बहुत स्ट्रिक्ट, अ, ड्यूटी होती है अंपायर की, ठीक है। रूल्स एंड रेगुलेशन बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं बता देता हूँ, विकेट्स आर प्रॉपरली पिच, ठीक है, फेयर प्ले, ठीक है, ये सारे fit to play, okay, ground fit to play, ठीक है। वो देखता है भाई प्लेयर फिट है कि नहीं। अब जैसे मैं गिर गया, अब मैं लचक रहा हूँ, तो भाई अंपायर देखता है यार ये लचक रहा है, अब तो खैर वो ऑप्शन भी हटा दिया वहाँ से कि रिटायर हो जाते हैं, अब वो भागने वाला भी नहीं है सिस्टम, ठीक है ना, ठीक है। और, अ, जो हमारा, अ, अंपायर है वो कंडीशन देखता है बॉल की, बॉल ज्यादा ही खत्म हो रही है, बिल्कुल पानी में बिल्कुल क्या बन गई, बिल्कुल ऐसा हो गई, फ्लफीनेस आ गई बॉल पे, तो वो बॉल भी चेंज कर सकता है। अंपायर के बहुत अच्छे अच्छे काम है, बॉल चेंज कर सकता है ना, किसी पे पेनल्टी लगा सकता है वो भाई, अगर कोई, अ, लेट कर रहा है, कोई लेट कर रहा है जैसे जानबूझ के, जैसे सौरव गांगुली, जैसे हम मान ले सौरव गांगुली, तो अगर वो लेट कर रहा है तो जैसे बोल रहा है कि यार थोड़ा सा ले-, अगर लेट हो गया इस टाइम पे, अगर आपके ओवर्स खत्म नहीं हुए, उसके ज्यादा ओवर टाइम हो गया, तो वहाँ पे भी वो, अ, अंपायर किसको, अ, वो लगा सकता है, फाइन किसको लगा सकता है, हमारे, हम्म, कैप्टन को, ठीक है ना। ओके, आगे देख सकते हैं।
बैट्समैन, अच्छा ठीक है। अब जो अंपायर होता है अगर उसको डाउट हो रहा है थोड़ा सा भी, तो वो किस पे जा सकता है? सीधे सीधे अपना थर्ड अंपायर पे जा सकता है, और थर्ड अंपायर पे डिसीजन छोड़ देता है वो कि बोल भाई अब तू डिसीजन ले ले, तेरे पे सारी टेक्नोलॉजी आराम से देख। और जो भी हमारा अंपायर का डिसीजन होता है वो फाइनल डिसीजन होता है ना। अब अंपायर ने अगर चाहे आपके बैट से बॉल नहीं लगी तो अगर आपने अंपायर ने उंगली खड़ी कर दी, भाई जाना पड़ेगा, है ना। ऐसा नहीं कि तू बैट लेके वहाँ जा रहा है, अंपायर कोई ले भाई है तो भाई पेनल्टी मिल जाएगी तेरे को और जिंदगी भर के लिए <laughs> बाइकआउट हो जाओगे आप क्रिकेट से। तो आपको कभी देखता भी बोलते हैं क्रिकेट क्या है, जेंटलमैन गेम है। अगर देखो बैट में अगर बॉल भी नहीं लगी और फिर भी अंपायर ने हाथ खड़ा कर दिया तो भाई जाना पड़ेगा, अब कोई उस पर चारा नहीं है। अंपायर की कॉल लास्ट कॉल होती है भाई, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है अंपायर का। अंपायर की वजह से जीत भी सकते हैं, हार भी सकता है ना, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Duty of third umpire, third umpire की क्या ड्यूटी होती है? थर्ड अंपायर बैठा रहता है आराम से मजे में। तो जब भी कोई हमारा, आ, जो हमारा आपका जो अंपायर है जो ग्राउंड में है, अगर उनसे डिसीजन लेने में कोई दिक्कत हो रही है तो वो क्या करते हैं, वो थर्ड अंपायर पे बोलते हैं कि भाई तू देख ले, जैसे रन आउट हो रहा है या एलबीडब्ल्यू हो रहा है, बहुत ज्यादा क्रूशल मामला है भाई, एक ही लास्ट विकेट है और दो रन चाहिए, तो भाई अब उस पर आ जाएगी, तो रिस्क नहीं लेके वो थर्ड अंपायर पे डिसीजन दे देता है कि भाई बता क्या है। तो वो सारा चीज क्या है, थर्ड अंपायर का ये काम है। तो बेनिफिट बहुत अच्छा होता है, थर्ड अंपायर में बहुत अच्छे से क्लियर पिक्चर होती है, आराम से वो देख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है उस पर, वो बार बार रिवाइव पीछे आगे पीछे करके भी देख सकता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। कॉट आउट का जैसे थर्ड अंपायर ज्यादातर कब जाता है, जब रन आउट होता है, क्योंकि रन आउट बहुत तेजी में पता नहीं चलता, एक इंच इंच पे भी पता, मतलब वो जी हार भी सकते जीत भी सकते हैं। तो रन आउट में होता है, स्टंप में होता है, हिट विकेट में होता है, या फिर बॉल ऐसे मैंने पकड़ लिया और वो सिंपल से नहीं है, मतलब वो जमीन पे टच हो रही है, तो भाई वहाँ पे भी थर्ड अंपायर जाता है कि वहाँ पे एक डाउट रहता है, ठीक है ना। Duty of scorers outside the field. अब ड्यूटी ऑफ स्कोरर्स क्या होता है, देखो भाई आपने बहुत बड़े बड़े होल्डिंग में देखे होंगे कि अब जैसे अब अब जैसे बैट्समैन है, अब बैट्समैन खेल रहा है, अब बैट्समैन, अब देखो मैं एज ए क्रिकेटर, मैं मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ, ठीक है, अब मुझे नहीं पता यार मेरे कितने रन हो गए, भाई पता वहाँ आदमी थोड़ा ना देखता रहेगा कि मेरे इतने रन हो गए, अच्छा मैंने अभी इस पे रन, उस पर टाइम नहीं रहता भाई, वो खेलता है उसको रन कैसे याद रहते हैं, हंड्रेड मारता है उसको कैसे पता चलता है मेरे हंड्रेड हो गए, भाई वहाँ स्कोर बोर्ड होता है, स्कोर बोर्ड वहाँ पे लगे रहते हैं, तो वो देखते रहता है अच्छा इतने बॉल में इतने, तो स्कोर बोर्ड में देखता है मेरे इतने रन हो गए, है ना। तो ये काम होता है किसका, ड्यूटीज ऑफ ए स्कोरर्स का, है ना। तो आउटसाइड जो फील्ड होता है वो सारी चीज रिकॉर्ड रखते हैं और वहाँ पे स्कोर बोर्ड पे वो चलाते रहते हैं, कितने रन हो गए, कितने विकेट गिर गए, है ना, क्या क्या रूल्स, सब चीज वो सब वहाँ पे होता है। इनिंग्स, सबसे पहले innings, batting side eleven members. Innings क्या होती है भाई, अब मेरा, मैंने टॉस जीता, इंडिया ने टॉस जीत दिया, इंडिया ने क्या कर लिया, बैटिंग का बोला मैं बैटिंग करूँगा भाई, ठीक है, तो बैटिंग हो तो इंडिया की इनिंग शुरू हो जाती है, इंडिया की इनिंग्स शुरू हो जाएगी और इनिंग्स, पूरी इनिंग्स खेला जाएगा, वहाँ पे हमारी बैटिंग होगी। ठीक है भाई, कितने बंदे ने कितना कंट्रीब्यूशन किया, मैंने कितने रन मारे, है ना, सौभाग्य ने कितने रन मारे, है ना, हर्ष ने, हर्ष ने कितने रन मारे, तो ये सारे जित-, नाम जो होते हैं 11 प्लेयर्स के यहाँ पे लिखे रहेंगे, इसने कितने रन मारे, जैसे 20 मारे मैंने, कितनी बॉल में, आ, तीन, आ, <laughs> पाँच बॉल में मैंने 20 मार दिए, तो बॉल पीछे लिखा जाता है, रन आगे लिखे जाते हैं, तो इनिंग्स होती है पूरा, है ना। फिर आते ओवर्स, तो ओवर्स कैसे होते हैं भाई, ओवर्स बहुत पहले तो भाई फिफ्टी, फिफ्टी ओवर्स होते थे, है ना, 50 ओवर का मैच होता था वनडे में, वनडे अभी भी होता है, वनडे मैच में क्या होता है 50-50 ओवर के होते हैं, ठीक है ना। ऐसी टेस्ट होता है, टेस्ट में 90 ओवर्स होते हैं एक दिन में, टेस्ट में कितने होते हैं 90 ओवर्स होते हैं, अरे भाई 90 ओवर्स है ना, एक, एक इनिंग में 90 ओवर्स करा सकते हैं ना एक दिन में। फिर ऐसे ही हमारे टी ट्वेंटी होते हैं, उसमें 20 ओवर्स होते हैं, तो ऐसे ओवर्स क्या होते हैं हमारे फिक्स होते हैं, ठीक है। एक ओवर में कितनी बॉल होती है मेरे प्यारे बच्चों, 6 बॉल हम करा सकते हैं, एक ओवर में कितनी बॉल होती है, 6 बॉल करा सकते हैं हम, तो यहाँ पे आपको पता होगा, है ना, ओके ठीक है। अब कॉम्बिनेशन ऑफ टीम, अब टीम कंसिस्ट ऑफ 11 प्लेयर्स। अब जो टीम होती है मेरे प्यारे बच्चों, वो मैंने आपको बताया था, पूरी टीम में तो वैसे 16 प्लेयर होते हैं, पर ग्राउंड में कितने खिलाड़ी खेलते हैं, 11 प्लेयर्स खेलते हैं, ठीक है। कुछ प्लेयर्स बैट्समैन होते हैं, कुछ बॉलिंग कराते हैं, ठीक है ना, कुछ बॉलिंग कराते हैं और कुछ फील्डर्स होते हैं, ठीक है, या फिर मैं बोल सकता हूँ ऑलराउंडर, ठीक है, ऑलराउंडर होते हैं। बैट्समैन क्या होते हैं, जो बैटिंग ही करते हैं, बॉलर जो होते हैं वो बॉलिंग ही कराते हैं, और ऑलराउंडर क्या करते हैं, दोनों करते हैं, बैटिंग भी बॉलिंग भी। भाई रविंद्र जडेजा है ना, बहुत ही बढ़िया, आहा, इसको देख के ही अलग मजा आ जाता है भाई, र-, रविंद्र जडेजा को, है ना, गजब इंसान है वो, गजब गजब, बहुत बेहतरीन भाई। अगर टीम में, अगर टीम में गंदा बैट्समैन हो ना, तो भाई अगर गंदा बैट्समैन है ना, अगर एक कहावत है मतलब एक तरीके से कि जब हम, हमारी टीम थी क्रिकेट की सेंट जोसेफ्स की, तो मैं, मैं एक्चुअली मैं उसका कैप्टन था, मैं तारीफ नहीं कर रहा, पर कैप्टन था मैं, और मैं ब-, बैट्समैन, मैं, मैं ऐसे प्लेयर को लेता ही नहीं था जो बहुत ही गंदा फील्डर हो, चाहे वो कितना भी अच्छा बैट्समैन हो ना, फील्डर अच्छा नहीं ना, मैं लेता ही नहीं था। सबसे पहले अगर फील्डर अच्छा है ना भाई, तो ये समझ लो वो रन भी बचाएगा, ठीक है भाई, कैच भी नहीं छोड़ेगा, <laughs> बॉलिंग भी कराएगा, समझ में आ रहा है। तो मतलब ऑलराउंडर का होना इस, अ, एक टीम में बहुत बढ़िया होता है भाई, मजेदार होता है, ठीक है। फिर आते हैं सब्स्टिट्यूशन में।
तो मैंने आपको बताया था 16 टीम कितने की होती है, 16 मेंबर्स की होती है। टीम जो होती है हमारी 16 मेंबर्स होंगे उस पे, जिसमें से क्या होते हैं 11 खेलते हैं और 5 एक्स्ट्रा होते हैं, एक्स्ट्रा, ठीक है। और ये 5 में से क्या होता है, क्या बोल रहे हैं, नंबर ऑफ, uh, सब्स्टिट्यूशन में इंक्रीज बाय 6। देखो पहले अब जो सब्स्टिट्यूशन हो गया वो 6 से इंक्रीज हो गया, वैसे तो, uh, अर्लियर इट वाज 4, पहले जो सब्स्टिट्यूशन होते थे वो 4 हो सकते थे, अब 6 होने लग गया है ना। वो वैसे जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि बहुत रेयर केस हो गया, जैसे किसी को क्रैम्प पड़ गया है ना, किसी को, अ, तबीयत खराब हो गई या किसी के हाथ पैर में चोट लगी, तो ही बहुत रेयर होता है कि एक साथ दस दस पांच पांच प्लेयर चेंज हो, ऐसा नहीं होता, मुश्किल से एक दो हो सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत की बात नहीं है। टाइप्स ऑफ मैच, मैचेस, कितने प्रकार के मैच होते हैं, देखो पहला होता है टेस्ट मैचेस, ठीक है ना। टेस्ट मैचेस बहुत ही अच्छा है, इसमें टेस्ट मैच में हम व्हाइट व्हाइट कपड़े पहनते हैं, हाँ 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 सफेद कपड़े, बिल्कुल व्हाइट कपड़े पहने जाते हैं। इसका एक रीजन होता है क्योंकि हम पूरे दिन भर खेलते हैं यार, और व्हाइट क्या होता है बेसिकली, व्हाइट क्या होता है, रिफ्लेक्ट करता है ना लाइट को, तो गर्मी भी नहीं लगती, ये भी एक अच्छा वो है टेस्ट मैच में। टेस्ट मैच में जो होता है, जो हमारी बॉल होती है वो <coughs> रेड रंग की, रेड रंग की होती है, रेड सॉरी कैसी होती है, मैरून टाइप की, मैरून टाइप की जो बॉल होती है, <coughs> ठीक है, ठीक है। फिर वनडे जो मैच होता है, जो हमारा ओडीआई होता है, वो 50-50 मैच के होता है, जिसमें जो बॉल होती है हमारी वो व्हाइट होती है, व्हाइट लेदर की होती है, और इसमें हमारी कलरफुल, अ, यूनिफॉर्म्स होती है, जैसे इंडिया की, हमारी प्यारी इंडिया की ब्लू है, है ना, आय हाय अलग ही लेवल है इंडिया का तो, इंडिया का तो लेवल ही अलग है यार, क्या बात है। पहले इंडिया की टीम मुझे देख के बड़ी शर्म आती थी, शर्म तो नहीं आती थी क्या, शर्म नहीं आती, शर्म गलत बात, शर्म नहीं आती थी, मतलब क्या कि जब मतलब बॉल में लगता था दूसरा आदमी ऐसे उंगली कर देता था यार, बहुत खुंदक आती थी। और आज का दिन है भाई अलग ही लेवल है, मतलब उंगली क्या भाई, बॉल जा रही है ऐसे लपक रहे जैसे मछली पकड़ते ना, जैसे क्रिस मछली पकड़ता था ऐसे करके, वैसी वाली बात है ना। तो आज, आजकल का इंडिया का लेवल जो है ना क्रिकेट का, वो बहुत आउट ऑफ दिस वर्ल्ड है, मतलब बड़े से बड़े टीम भी पानी कम है इंडिया के सामने आज का जो स्टैंडर्ड है, क्योंकि वो मेंटेन किया ना इंडिया ने, इंडिया ने मेंटेन किया वो चीज। पैसा है, इतना पैसा है, बी सी, अरे B C I C I, B C C I, आहा हा, इतना पैसा है कि भाई क्या करेंगे, है ना। टी ट्वेंटी, टी ट्वेंटी में क्या है, बीस बीस ओवर का होता है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। आगे बढ़ते, तो ये हमारा ग्राउंड है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो नाम होते हैं, अब ये होता है, ये देखो ये मेरा विकेट है, ये मेरी क्रीज है, यहाँ पे विकेट लगे हुए, ये जो पीछे है ये मेरा विकेट कीपर है, जैसे Dhoni, M S Dhoni wicket keeper, wicket keeper के जस्ट किनारे वाला होता है फर्स्ट स्लिप, फिर सेकंड स्लिप, फिर थर्ड स्लिप, फिर ये होता है गली, ठीक है, यहाँ पे बहुत अच्छा प्लेयर चाहिए भैया, क्योंकि वो अगर राइट है तो यहाँ पे ऑफ में शॉट मारेगा भाई, गली से बॉल जाती है। और यहीं पे हमारा रविंद्र जडेजा लगता है भाई, रविंद्र जडेजा, इसके हाथ से बॉल जाना नामुमकिन है भाई, ठीक है ना। तो गली, ये होता है मेरा पॉइंट, ये होता है मेरा कवर्स, ये होता है एक्स्ट्रा कवर, ये होता है सिली पॉइंट, ठीक है। ये मिड, ये लॉन्ग ऑफ, ये लॉन्ग ऑफ, यहाँ पे भी बहुत लॉन्ग ऑफ, ये वाला, ये जो है ये लॉन्ग ऑफ होता है, ठीक है भाई। ये होता है लॉन्ग ऑन, यहाँ पे भी बहुत लोग, यहाँ पे भी अच्छे खिलाड़ी को लगाते हैं long on and long off, यहाँ पे भी बहुत अच्छे कैच आते हैं, ठीक है। ये होता है स्क्वायर लेग, ये शॉर्ट लेग, ये अंपायर होता है। देखो अंपायर हमेशा लेग में लगता है, अगर राइट हैंड है तो ये राइट हैंड बैट्समैन है तो अंपायर लेफ्ट इधर, इधर पे लगेगा इसके पीछे, और अगर लेफ्ट है तो इधर लगेगा, है ना। तो ये आप लोगों को पता होगा। बाकी आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं बॉलिंग में। अब ये जो बॉलिंग होती है भाई, ये क्या होता है, ये बॉलर जो होता है ये क्रीज यहाँ पे रहता है, यहाँ से बॉल से भाग के आता है, और ये आगे वाली जो क्रीज है इस इस क्रीज से पैर अगर बाहर नहीं निकाल सकते, पैर बाहर निकाल दिया तो नो बॉल हो जाएगी, ठीक है ना। तो बहुत बड़ा देखो यहाँ से आता था शोएब अख्तर ना, इतनी दूर से आया, हाँ हाँ। शोएब अख्तर की जो बॉलिंग, बॉलिंग तो ठीक ही थी, पर जो रनिंग करके आता ना अलग ही लेवल था उसका, ठीक है ना। आजकल हमारे जसप्रीत बुमराह है वो तो अलग ही लेवल है उनका, ठीक है। बॉलिंग है तो ये बॉलिंग बहुत अच्छे से आप देख सकते हैं, ठीक है ना। स्पिनर्स है, हम्म। फिर फील्डिंग आते हैं। फील्डिंग में क्या होता है, देखो विकेट कीपर होता है पीछे और बाकी सारे लगे रहते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारे फील्डर्स है, हम्म। तो ये आप देख सकते हैं फील्डर्स के बारे में हमने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर लिया है। फिर बैटिंग होती है, बैटिंग होती है any time there are two batsman. अब दो बैट्समैन होते हैं, ठीक है ना। तो स्ट्राइक में होते हैं, कभी दूसरा इधर चल जाता है, जब रन लोगे तो दूसरा उधर चल जाएगा। जैसे ही ओवर खत्म होता है तो उनको स्ट्राइक चेंज करनी पड़ती है। तो ये आप लोगों को पता है बैटिंग में, ठीक है। फिर रन कैसा होता है, रन कैसे बनाए जाते हैं, जो हमारा ये ग्राउंड है और यहाँ पे, यहाँ पे बैट्समैन है, बॉल पे वो हिट करेगा और इस बाउंड्री पे नीचे नीचे से जा रही है, मतलब एक बॉल ने एक टप्पा खा दिया, टप्पा खाने के बाद अगर इधर जा रही है तो फोर रन्स। अगर यहाँ से बैट्समैन ने डायरेक्ट शॉट मारा और ये बॉल सीधे इस, इस, इस रोप के बाहर चलेगी तो छह रन भाई, ठीक है ना। और यहाँ पे, यहाँ पे इस बैट्समैन ने बॉल पे मारा और एक रन ये भाग गया तो एक रन, तो ये ऐसे करके रन होते हैं, ठीक है ना। तो ये सारे रन होते हैं। फिर आते हैं हम एक्स्ट्रा में। एक्स्ट्रा रन्स क्या होते हैं भाई, एक्स्ट्रा कम मिलते हैं जब नो बॉल होती है, जब बॉलर कोई पेनल्टी करता है ना, बॉलर जो है वो इस लाइन से बाहर पैर रख देता है तो भाई वहाँ पे मुझे पेनल्टी मिलती है, वहाँ पे मुझे नो बॉल का एक रन मिलता है। ऐसी वाइड बॉल, वाइड बॉल क्या होती है, जैसे ये क्रीज है, मैं क्रीज कहाँ गई, कहाँ गई, मैं क्रीज लेकर आता हूँ नीचे यार, कहाँ हो तुम, हम्म, क्रीज को मैं थोड़ा नीचे लेकर आता हूँ, ओके, हम्म, आई होप आपको मजा आ रहा होगा बच्चों, बहुत ही इजी टॉपिक है, बिल्कुल घबराना नहीं है इसमें, थोड़ा थोड़ा करके पढ़ते रहेंगे, ऐसा कोई दिक्कत की बात नहीं है, है ना। अ, मजे लो यार पढ़ाई में। तो देखो यहाँ पे हम अभी कहाँ थे, हम्म, हाँ वाइड बॉल पे ना। तो देखो ये जो, ये जो ये है, ये देखो ये वाला, ये आप निशान देख रहे होंगे, अगर बॉलर आया है और बॉल यहाँ से यहाँ चलेगी, बाहर चलेगी, या यहाँ से यहाँ चलेगी, मतलब इस लाइन के अंदर नहीं रही, तो ये वाइड बॉल पे आती है। क्या आती है? वाइड बॉल। और यहाँ पे हमें एक एक्स्ट्रा रन मिलता है, एक रन मिल जाता है बैट्समैन को। ये हमारे ओडीआई में होता है। अगर टेस्ट में, टेस्ट में बहुत ही ज्यादा दूर है, टेस्ट में अगर इतना भी करा रहा ना तो चलेगा, क्योंकि टेस्ट में 90 ओवर्स होते हैं यार, 90 ओवर्स होते हैं, तो वहाँ पे आगे थोड़ा सा गैप भी चलता है, पर बहुत ज्यादा तब वाइड होता है, वैसे इतना नहीं हो पाता, ठीक है। तो यहाँ पे वाइड देखो, बाय देखो, बाय में क्या होता है बच्चों, अगर बैट्समैन पे ना लग के शरीर पे लग के किसी के पैड में लग गई और वो भाग गया, तो वो होता है बाय। ऐसे करते हैं ना वो बैट्स, वो क्या बोलते हैं अंपायर ऐसे थाई पे ऐसे रखते हैं या हाथ पे लग के, तो वो होता है हमारा बाय, ठीक है। लेग बाय क्या होता है, लेग पे लग के किसी के पैर पे लग गई, उस पे लग गई पैड पे और वो भाग गया, तो वो होता है लेग बाय, ठीक है। ओके जी, अब आता है डिस्मिसल्स, मतलब बैट्समैन कैसे आउट हो सकता है। सबसे पहले बोल्ड, तो ये जो किल्लियाँ लगी हुई हमारी विकेट्स लगी हुई, यहाँ से बंदा भाग के आएगा, बॉल यहाँ पे बॉलिंग कराई और बैट्समैन से वो बॉल छुट गई और ये इस विकेट पे लग गई, तो हमारा क्या हो जाता है भाई, बोल्ड। कॉट क्या होता है कि भाई मैंने शॉट मारा, अरे क्या शॉट मारा मैंने, और वहाँ देखा तो रविंद्र जडेजा, और अरे पकड़ लिया भाई। तो कैच क्या होता है, जब मैंने शॉट मारा वो हवा में थी और उसने कैच पकड़ लिया जडेजा ने, तो भाई आउट हो गया मैं। लेग बिफोर विकेट एलपीडब्ल्यू क्या होता है? एलपीडब्ल्यू बहुत ही, पहले मैं सोचता था यार एलपीडब्ल्यू होता क्या है ना, जब मैं छोटा था, अब तो खैर मैं बड़ा हो गया। तो अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे बैट्समैन है, तो ये जो रूल था बहुत अच्छा था, क्योंकि क्या होता था पहले जो बैट्समैन होते थे वो भाई पैर ही लेकर आ जा रहा आगे, तो आउट ही नहीं हो रहा, अब किल्ली नहीं टूट रही तो भाई आउट ही नहीं होगा। तो इन्होंने फिर एक रूल बना दिया कि भाई जो अगर, अगर जो हमारा पैड है, मतलब जो, अ, बैट्समैन के पैड है और वो किल्ली के ठीक एडजस्ट में है, मतलब किल्ली के ठीक ये मेरा विकेट है और यहाँ पे कोई बंदा है, ठीक है ना, और बॉल टप्पा खा के उसके पैड पे लगी, बैट पे नहीं, अगर बैट में पहले टच हो गया फिर वो एलपीडब्ल्यू नहीं होता, डायरेक्ट टप्पा खा के उसके पैड में लगी और ये जो अलाइनमेंट है ना ये विकेट के आगे है, ठीक विकेट पे लग रही है, तो वहाँ पे ये क्या होता है, एलपीडब्ल्यू आउट माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत अच्छे अभी टेक्नोलॉजी भी आ गई, तो हम टेक्नोलॉजी का भी यूज कर सकते हैं उस पर। देखा होगा आपने जब एलपीडब्ल्यू होता है तो एक टेक्नोलॉजी आती है, बॉल आती है, फिर वो एडजस्टमेंट करता है और वो विकेट किल्ली पे आउट हो गया तो भाई आउट, ठीक है ना। ऐसे ही हमारा रन आउट होता है। रन आउट क्या होता है भाई, भाई यहाँ पे एक लड़का है और यहाँ पे भी एक <laughs> लड़का है और इसने बॉल मारी और ये भागा इधर और ये भागा इधर और मैंने पकड़ ली बॉल, मैंने फेंकी वहाँ पे और कीपर ने पकड़ी बॉल और विकेट गिरा दी इस क्रीज से पहले, तो ये हो जाएगा रन आउट। स्टंप क्या होता है बच्चों को, मैं खेल रहा हूँ और मैंने खेलते खेलते क्या अपनी बैट से क्या पीछे स्टंप में मार दिया, तो वो होता है, ओ सॉरी सॉरी स्टंप कह रहा हूँ मैं <clears throat> वो तो हिट विकेट होता है। स्टंप क्या होता है भाई कि मैं बैट्समैन हूँ और मैंने क्या करा, मैंने स्पिन बॉलर था कोई और मैंने बोला यार स्पिनर मैं तो आगे बढ़ के मार देता हूँ उस पर छक्का, तो मैं आगे बढ़ा और छक्का मारने की कोशिश में जो बॉल थी वो दूसरी जगह टर्न होके कीपर ने पकड़ लिया और कीपर ने मुझे क्या कर दिया, स्टंप कर दिया। तो मैं मतलब आगे आ गया, पीछे नहीं आ पाया, तो मैं स्टंप हो गया। तो ये हमारा स्टंप होता है ना। जब क्या होता है बैट्समैन जो होता है वो तो अपनी क्रीज से थोड़ा आगे आया था और जो विकेट कीपर है वो स्टंप को गिरा देते उसको हो जाता है स्टंप, है ना। हिट विकेट क्या होता है, अगर मैं हूँ बैट्समैन और मैंने बल्ला ऐसा घुमाया धोनी की तरह और मेरे को मेरे को लगा कि यार मैं तो आज इसको पार ही कर दूँगा, और जैसे ही मैंने पीछे बैठ के बैट बैट लग गया किल्ली में और मैं हो गया हिट विकेट। ठीक है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, हिटिंग द बॉल ट्वाइस। अब ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बॉल को दो बार मैं हिट नहीं कर सकता भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मेरे साथ एक इंसिडेंट हुआ था जिसमें मैं आउट हो गया था, मुझे अभी तक याद है। मैं बैट्स बैटिंग कर रहा था और बॉल आई, मैंने ऐसे करके उसको क्या क्या डिफेंड किया, डिफेंड किया तो वो बॉल अभी रुकी नहीं थी, वो मतलब चल रही थी, समझ में आ रहा है, वो चल रही थी। तो मैं उस पर क्या, मैंने मैंने क्या किया, उस पर ना हाथ से रोक दिया, वो विकेट पे जा रही, मैंने हाथ लगा दिया उस पर। वहाँ पे क्या हो जाता है, वहाँ पे क्या हो जाता है, वहाँ पे मुझे आउट करार दिया जाता है, है ना। तो मैं बॉल को तो या ये तो हिटिंग द बॉल ट्वाइस मतलब ये मैं दोबारा से बॉल पे एक बार टिक करके दोबारा नहीं मार सकता, ये डेंजरस प्ले होता है, इस ये इलीगल होता है बैट्समैन के, तो यहाँ पे नहीं होता, वो मैंने अलग बता दिया। ये हिटिंग द बॉल ट्वाइस ये नहीं हो सकता, ये डेंजरस ऑफेंस है और इस पे जो अंपायर होता है वो उसको क्या कर देता है, खारिज कर देता है, ठीक है। इलीगल है, इलीगल प्ले है तो ये गलत वो होता है, तो दोबारा से उसको विकेट आउट कर सकता है, उसमें वो उसको अंपायर पे डिसीजन होता है। या फिर मैंने बॉल टुक करी और वो बॉल क्या है वो अभी चल रही है और वो वो किल्ली पे लगने वाली है, तो मैंने उस पर हाथ लगा दिया तो भी आउट हो जाएगा। हाँ, अपना शरीर लगा सकते हो पर आप अपना हाथ से वो हटा नहीं सकते, ठीक है ना, ठीक है। अब यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्टेड द फील्ड, अब यहाँ पे भी बहुत अच्छा ऑब्स्ट्रक्ट द फील्ड मतलब अगर मैं भाग रहा हूँ और कोई भाग रहा है और मैं जैसे दो रनर है, किसी ने मारी शॉट और दूसरा वाला बंदा भाग रहा है उधर के लिए और मैं उसके आगे आ रहा हूँ, ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा हूँ, तो वहाँ पे भी भाई मुझ पे पेनल्टी लग सकती है, ठीक है ना।
Knowing getting in the fielder, अब, अब जो फील्डर के आगे आगे पीछे आ रहा है, तो भाई अगर इंटेंशनली कर रहा है वो, तो वो क्या कर रहा है भाई, वो गलत है, वो उसको आउट कर सकता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे ये बैट्समैन है और यहाँ पे एक और बैट्समैन है, ठीक है। अब ये इसने शॉट मारी बॉल पे और ये इधर को भागा, मैं इधर को भागा, तो यहाँ जो बैट्समैन है वो, अब बैट्समैन का मैं क्या कर रहा हूँ, बैट्समैन के मुंह के आगे आ जा रहा हूं मैं, तो उसको भाई मारने को भी तो चाहिए। तो वो अगर मैं इस बैट, इस बॉलर को ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा हूं तो यहाँ पे भी वो आउट कर सकता है। Handed, handed the ball, ball को हैंड करना ये बता दिया हमने, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। तो इनिंग क्या होती है हमारी, क्लोज कैसी होती है, खत्म कैसी होती है हमारी इनिंग मेरे प्यारे बच्चों, इनिंग हमारी क्लोज कैसे होती है, जब सारे इलेवन, जब, जब हमारे दस प्लेयर क्या हो जाए ऑल आउट, सब खत्म आउट हो जाए, तो हमारी जो इनिंग होती है वो हो जाती है ऑल आउट, सब आउट हो गए, सब आउट हो गए, तो हमारी इनिंग डिक्लेयर हो जाती है कि भाई इतने रन हैं, सब आउट हो गए, ठीक है ना। या फिर क्या बोल सकते, team has a one who can not bat, ठीक है, ठीक है। और एक और चीज है कि भाई अगर मैं इंजर्ड हो गया, मैं अगर जा रखा था पहले ही और मेरा हाथ की उंगली टूट गई या कुछ भी ऐसा हो गया और मेरी सारी टीम आउट हो गई और बस सिर्फ मैं ही बचाऊं, तो वहां पे भी ऑल आउट हो सकता है। पर बैट्समैन, बैट्समैन भी मतलब अपनी उससे भी जा सकता है। जैसे, अ, ग्राहम स्मिथ, अ, ग्राहम स्मिथ थे, उसके उंगलियां टूट गई थी, ठीक है, दो उंगलियां, तीन उंगलियां टूट गई थी उनकी, फिर भी वो एक, एक टूटे हुए हाथ से ही आए थे वो, मतलब अपनी टीम को बचाने के लिए, क्योंकि एक दिन का टेस्ट बचा हुआ था और सारे विकेट गिर चुके थे और, ए, वो इंजर्ड थे, तो तब भी वो आए, बट अनफॉर्चुनेटली हार गई थी उस टाइम साउथ अफ्रीका, ठीक है ना। तो काफी अच्छी स्टोरी थी वो भी, मजेदार थी। अच्छा, team batting last score in the match, team batting last, हम्म, ठीक है। अब जो, जो बैटिंग, जो बैटिंग टीम है उन्होंने भाई दो सौ तीस रन मारे। अब जो सेकंड टीम है उसको दो सौ इकतीस रन चाहिए जीतने के लिए, इससे ज्यादा चाहिए, ज्यादा ही मार सकते हैं, पर इससे वन टू थर्टी से ज्यादा रन चाहिए उनको पचास ओवर में या फिफ्टी ओवर में या जो भी है, ठीक है ना। तो ऐसे करके हमारी इनिंग खत्म हो सकती है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। देखो अब फंड, ये फंडामेंटल स्किल्स एंड टेक्निक्स है, बैटिंग स्किल्स क्या है, on drive, off drive, square cut, leg cut, ये सब आप देख सकते हैं। ऑन ड्राइव, ऑफ ड्राइव, जैसे ये ऑफ, ऑफ, जैसे मैं राइट हैंड हूं, मैं लेफ्ट हूं, तो मेरे लिए ऑफ होगा मेरा इधर, है ना, लेग होगा इधर, स्क्वायर लेग, ग्लैंस, ये आप सब देख सकते हैं ऊपर से जो ग्राउंड में है वहां पे आप अच्छे से देख सकते हैं कौन सी शॉट कौन सी जगह होती है, ठीक है ना। ये मेरे ख्याल से बहुत अच्छे से। फील्डिंग कैसे कर सकते हैं हम, क्लोज कैच कैसे होता है, जैसे कि मैंने एकदम से क्लोज कैच कर लिया, ये होता है क्लोज कैच, जैसे बॉल आ रही है मैं तुरंत पकड़ लिया, तो ये होता है क्लोज कैच, ठीक है।
Catching in the field out, अब यहाँ पे देखो catching in the field out मतलब कि मैं भाग रहा हूँ mid of the air, mid of the air भाग रहा हूँ और मैं ऐसे करके कैच पकड़ रहा हूँ। तो लॉन्ग रन्स, लॉन्ग रन्स भाग रहे हैं, पीछे मेरे ऊपर जा रहा हूँ, भाग रहा हूँ और तब पकड़ रहा हूँ, तो catching in the field out. <clears throat> Long barrier, तो ये लॉन्ग बैरियर क्या है, it is use to stop the ball when fielder is far away from the batsman. अब लॉन्ग बैरियर क्या होता है कि भाई बहुत दूर है, ठीक है, अब बॉल बहुत तेजी से आ रही है तो मैं ऐसे करके एक घुटने रख के और आराम से बॉल पकड़ के और फिर फेंक सकता हूँ, तो ऐसे करके मैं फील्डिंग कर सकता हूँ। Under arm and over arm, बहुत बहुत बेसिक सी चीजें हैं। अंडर आर्म क्या होती है बच्चों, ऐसे मैं जैसे मैंने उंगली ऐसे करके दिखाई और ये बॉल है और मैंने ऐसे करके बॉल दी, ऐसे करके, ऐसे जैसे वो पीछे से वो करता है ना हमारा धोनी, तो ये ऐसे करके मैंने ऐसे मैंने इस वाले हैंड से मैंने उस पे लगाया और दूसरे नीचे से ऐसे ओवर आर्म से फेंक दी। अब सॉरी अंडर आर्म से, अंडर आर्म ऐसे नीचे से। ओवर आर्म क्या होता है बच्चों, बिल्कुल जैसे रविंद्र जडेजा का थ्रो देखा होगा आपने, ऐसे बिल्कुल आता है तुरंत ऊपर से फेंकता है, उसको बोलते हैं ओवर आर्म। तो ये बहुत ज्यादा यूज होता है ओवर आर्म थ्रो, ठीक है ना। बॉलिंग क्या होती है, आउट स्विंग, इन स्विंग, ठीक है ना, इसमें भी हम देखेंगे। यॉर्कर क्या होता है, यॉर्कर क्या होता है आपने देखा होगा जसप्रीत बुमराह क्या करता है, बिल्कुल यॉर्क डालता है, पैर के टो पे लगती है बॉल, बहुत ही ज्यादा दर्दनाक बॉल होती है वो, यॉर्कर बोलते हैं उसको ना। उसमें बैट्समैन बिल्कुल एक तरीके से बोल्ड हो जाता है, बिल्कुल clean chit ball. Full toss, full toss क्या होता है बच्चों, मैंने बॉल फेंकी है, मेरी लड़ाई होगी बैट्समैन से, मैंने बोला अच्छा बेटा दिखाता हूं तेरे को, आ जा, मैं गया बॉल फेंक दी पूरी की पूरी फुल टॉस, मतलब उस बॉल पे टप्पा ही ना खाया, सीधे सीधे उसके सीधे मुंह पे आ गए, तो वो होती है फुल टॉस। तो वो भी बोलेगा यार क्या कर रहा है भाई, है ना, <laughs> जो बाउंस ही नहीं कर रहा, डायरेक्ट फेंक दे रहा है, तो वो गुस्से में भी करते हैं कुछ ज्यादा बॉलर्स, ठीक है ना। ऐसी फुटवर्क है, ड्राइविंग है, कैचिंग द बॉल, ये सब इजी इजी चीजें हैं जो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से यहां तक आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तब अब आते हैं हम, <clears throat> ठीक है। मेडन ओवर क्या होता है मेरे प्यारे बच्चे, कुछ टर्मिनोलॉजीज है। मेडन ओवर क्या होता है, जिसमें बॉलर, मैंने बॉल कराई, छह बॉल कराई और उसमें बैट्समैन ने एक भी रन नहीं मारा, उसको बोलते हैं मेडन ओवर, ठीक है। अब वो कुछ नहीं कर सकता, आउट हो गया। बॉल टेम्परिंग, हा हा बहुत बढ़िया। बॉल टेम्परिंग क्या होती है भाई, बॉल के साथ खिलवाड़ करना, है ना। देखा होगा बहुत पाकिस्तानी बॉलर तो दांत से भी बॉल टेम्पर करते हैं, कोई कोई तो रेग मार्क से करते हैं। वो रेग मार्क जो बॉल टेम्परिंग होती है ना, वो इन स्विंग और आउट स्विंग में बहुत मदद करती है बॉलरों के। तो ये सरासर दंडनीय अपराध है भाई बॉल टेम्परिंग करनी। तो ये देखा होगा आपने जेब में भी कोई ऐसे उंगली से कर रहा बॉल के उसको, तो वो बॉल टेम्परिंग होती है जो कि बिल्कुल आ, रूल के खिलाफ है। हैट्रिक क्या होती है भाई, एक तीन बॉल मैंने करा और तीनों बॉल पे विकेट ले लिया, हाँ हाँ हैट्रिक हो गई मेरी, है ना। हैट्रिक से मुझे याद आ गया कौन, इरफान पठान, आहा क्या बात है, है ना। फिर एक्स्ट्रा और ओवर, ओवर पिच, सीम, ये सब चीज बहुत इजी है, ठीक है। स्क्रीन, कवर ड्राइव, नो बॉल क्या होता है, गली क्या होता है, बाउंसर क्या होता है, बाउंसर, हाँ भाई बाउंसर बहुत बढ़िया। मैंने बॉल कराई, बॉल फेंकी और बाउंस करके तुरंत मेरे मुंह के आगे से जो निकल जाती है उसको बोलते हैं बाउंसर है। उस वो बहुत अच्छी बॉल होती है, मतलब बॉल लगी क्रीज पर एकदम से मेरे मुंह के आगे से निकल गई, इतनी भी ऊपर नहीं होनी चाहिए, वो नो हो जाती है, पर अगर मेरे मुंह के सामने से निकल रही होती है मेरे बाउंसर, ठीक है। एक और मैं देख लेता हूँ यहाँ पे, एक मेरे जब मैं क्रिकेट था तो नेल्सन, नेल्सन स्कोर, नेल्सन स्कोर बहुत पूछा गया था मेरे से, तो नेल्सन स्कोर होता है वन वन वन। ये बड़ा अनप्रिडिक्टेबल स्कोर है, मतलब, अ, सुपरस्टिशियस आप बोल सकते हो कि इस नेल्सन जो स्कोर होता है वन वन वन, इसमें लोग मतलब थोड़ा ऐसे क्रॉस कर देते हैं हाथ को ऐसे, या फिर अंपायर भी कुछ करता है, पता नहीं कुछ करते हैं, टांग ऊपर कर देते हैं, मतलब ये थोड़ा अन-, क्रिकेट में थोड़ा सा ये, आ, सुपरस्टिशियस स्कोर है, तो नेल्सन स्कोर याद रखना भाई, वैसे होना तो चाहिए यार ये नेल्सन, मेरे से पूछा था इसलिए मैं बता रहा हूं आपको, है ना। नेल्सन स्कोर होता है वन वन वन, याद रखना, ठीक है। फिर डेड बॉल क्या होती है, डेड बॉल कट, ये फॉलो ऑन, ठीक है। ये बहुत इजी इजी टॉपिक है बच्चे, ये देख के भी आप बता सकते हो क्या है क्या नहीं है, ठीक है। जो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता रहा हूँ। गोल्डन डक क्या होता है मेरे बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है गोल्डन डक, कि भाई पहली बैट्समैन आया है, क्या बोलते हैं, रोहित शर्मा, सॉरी रोहित शर्मा, रोहित शर्मा पहले आया और रोहित शर्मा आया, इधर से है कोई बॉलर, मलिंगा ले लेते हैं, और मलिंगा आया भागते हुए और उसने पहली बॉल कराई और पहली इनिंग की पहली बॉल में ही बोल्ड हो गया भाई, तो वो होता है गोल्डन डक। बोल्ड क्या, कुछ आउट हो गया, आउट हो गया पहली बॉल में, तो वो होता है गोल्डन डक, मतलब फर्स्ट बॉल में डिसमिसल हो गया, पहली बॉल में डिसमिसल होना, इसको बोलते हैं गोल्डन डक। क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पे अब सेंचुरी क्या होती है भाई, जिसने अगर हंड्रेड रन मार दी वो सेंचुरी। हाफ सेंचुरी क्या होती है भाई, जिसने भाई पचास रन मार दिए उसके हाफ सेंचुरी। क्लियर है ना, तो, तो कोई बात ही नहीं है। ओके ओके, मेरे ख्याल से यहां तक अब आपको क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे अब देखिए हमारे जो international covering bodies of cricket है वो है बीसीसीआई, ठीक है, इंडिया की है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, और इससे ज्यादा अमीर तो कोई भी नहीं है बीसीसीआई से, नेशनल इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल भी नहीं है, आईसीसी भी नहीं है जितनी अमीर बीसीसीआई है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से, एक बार इसको पढ़ लेना, बहुत ईजी है। अभी बीसीसीआई का जो हमारा जो चेयरमैन है वो कौन है, मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताना वो कौन है, वो चेयरमैन मुझे बता देना, तो हम भी देखेंगे इसमें कितना है दम। <laughs> नेशनल टूर्नामेंट्स, जो हमारे इंडिया में नेशनल टूर्नामेंट है, रणजी ट्रॉफी बहुत रिस्पेक्टेड ट्रॉफी है भाई, जिसने इसमें खेल लिया तो समझ लो जिंदगी संवर गई आपकी, ठीक है। ईरानी ट्रॉफी, ठीक है, दिलीप ट्रॉफी।
Deodhar trophy, Vijay Hazare trophy, ठीक है, इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल, ये तो खैर टूर्नामेंट्स क्या बोलूं मैं, तो पैसा ही है बस अंधाधुन। इंडियन प्रीमियर लीग, ठीक है ना। इंटरनेशनल, अ, टूर्नामेंट्स क्या क्या है, आईसीसी वर्ल्ड कप, आहा world cup, world cup, world cup, ठीक है भाई। फिर आईसीसी ट्रॉफी बहुत इंपॉर्टेंट है, आईसीसी ट्रॉफी। फिर है ICC, uh, world cup T twenty, पहली, पहला, अ, मतलब पहला ICC world, अ, टी ट्वेंटी इंडिया के नाम ही है, तो आपको पता ही होगा, एम एस धोनी। फिर world cricket league, world cricket league भी होती है जिसमें इंडियन प्लेयर्स लेते नहीं है, वो, वो इसलिए नहीं लेते क्योंकि बेचारे इंडिया का एक खिलाड़ी एक करोड़ का है, तो भाई वो इतने पैसे तो उन पे है नहीं, तो वर्ल्ड क्रिकेट लीग में इंडिया खेलती नहीं है, आई-, आईपीएल में ही खेलते हैं सब, है ना। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से बच्चों क्लियर हो गया होगा आप लोगों को हमारा जो चैप्टर है क्रिकेट, और मेरे ख्याल से मैंने इसको <laughs> बहुत अच्छे से समझाया होगा, इसमें कुछ समझाने लायक था नहीं है, बहुत ही ईजी चैप्टर है। पर जो बिल्कुल, अ, क्रिकेट से, जो जिनको क्रिकेट पता ही नहीं है होता क्या है, उनके लिए मैंने ये बहुत अच्छे से ले-, सेशन बनाया। बाकी जिसको पता है तो उसको तो पता ही है कि क्रिकेट है क्या चीज़। तो आई होप यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। और अभी तक अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो आई रिक्वेस्ट यू कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि अभी जो आप नाइन्थ में हो ना, अगले साल आप टेंथ में जाओगे और टेंथ में भी हम आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। फिर आप इलेवेंथ में जाओगे, फिर ट्वेल्थ में जाओगे, फिर एमएससी, फिर सॉरी, फिर बीएससी, फिर एमएससी, वहां पे भी हम ही हैं। तो कर लो भाई, पाँच साल क्यों इंतजार करोगे तुम लोग, है ना। Bye bye.